Hello everyone, this is Harpreet Singh, welcome to your channel Study for Sure. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे NASA जो कि बनाने वाला है Railway सिस्टम मून की सतह पर, और ये अपने आप में काफ़ी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है पूरे वर्ल्ड के लिए, क्योंकि NASA ने ये टेक्नोलॉजी के बारे में थोड़ा सा रिवील कर दिया है और इसके बारे में मैं कंप्लीट डिटेल डिस्कस करूंगा। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमें सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और comment ज़रूर करें। वहीं पर अगर बात करें ह्यूमन एक्सप्लोरेशन सिस्टम की, तो ये क्वेस्ट कभी ख़त्म नहीं हुआ। इंसान अभी भी यूनिवर्स को खंगालने में लगा हुआ है। ऐसा ही कुछ हम मून की सतह पर करना चाहते हैं और रिसेंटली NASA फंड करने वाला है कुछ प्रोजेक्ट्स को लेकर। और देखो, इनकी जो नई टेक्नोलॉजी है रोबो Railway तैयार करने की मून पर, ये इन्होंने डेवलप कर ली है। इसके बारे में वेरियस न्यूज़ आउटलेट्स ने लिखा है, वॉइस ऑफ अमेरिका हो गया या फिर न्यूयॉर्क टाइम्स हो गया, even though India India Today भी इस चीज़ के बारे में जिक्र करता है कि artemis प्रोग्राम के तहत NASA इस चीज़ को आगे लेकर आ रहा है, क्योंकि Railway बनाने का प्लान इन्होंने artemis मिशन के दौरान 2017 में ही चुन लिया था। अभी के लिए 1972 लास्ट मिशन था जब NASA ने अपने एस्ट्रोनॉट्स को भेजा था, और उसके बाद अभी आने वाले समय में 2026 में NASA ने एस्ट्रोनॉट चुने हैं, जैसे कि क्रिस्टीना कोच कोच होगी, रीड वाइजरमैन, विक्टर ग्लोवर और जो कनाडा के जेरेमी हैं, ये जाएंगे मून की सतह पर अपना एक और कदम रखेंगे। अभी के लिए जेट प्रोपल्शन सिस्टम जो कि समझो कि NASA की लेबोरेटरी है, जो कि काफ़ी फेमस है इन मिशंस के लिए, ये इन मिशंस को आगे लेकर आएगी और इन्होंने डेवलप किया है FLOAT सिस्टम को। हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव अगर थोड़ा सा बता दूं तो आपको पता है कि नील आर्मस्ट्रांग हो गए या फिर मैं बोल दूं माइकल कॉलिंस, बज आल्ड्रिन, इन्होंने पहले अपना जो फ्लैग दर्शाया था, मैं अपोलो 11 मिशन की बात कर रहा हूं, जो इन्होंने समझो कि फ्लैग अपना फर्ल किया था मून की सतह पर, अभी भी है। सो, उसके बाद से अब ये क्रू मिशन फिर जाएगा नेक्स्ट समझो कि 2026 के रिगार्डिंग। और देखो, अभी तक के लिए 6 मिशन हम कंडक्ट कर चुके हैं जहां पर ह्यूमन को भेजा गया है मून मून पर। और फ्यूचर कॉन्सेप्ट जो है वो इस प्रकार है कि हम यूज़ करेंगे float, flexible levitation on a track system. ये होगा more than 3 layer magnetic film track system और ये ऑटोनॉमसली ऑपरेट करेगा। रोबोटिक्स इसमें काफ़ी अप्लाइड होगी और इसका कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होगा, क्योंकि देखो आप सभी जानते हो कि जो लूनर एनवायरनमेंट है वो काफ़ी डस्टी है, हार्श है, इनहॉस्पिटेबल है। सो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए NASA पहली बार भेजेगा अपना ऐसा मिशन जो कि Railway के साथ जुड़ा होगा और इस मिशन को डिप्लॉय कर दिया जाएगा बाय 2030।
अभी के लिए NASA के जो प्लान्स हैं, जैसे कि हम चाहते हैं कि इंसान को किसी न किसी तरीके से मून मिशन के लिए तैयार किया जाए। और देखो मार्स में पहले भी कई मिशन NASA कंडक्ट कर चुकी है, जैसे परसिवरेंस को भेजना या फिर मैं बोल दूँ क्यूरियोसिटी जो इनका रोवर है, वो वहाँ पर कई तरह के इन्वेस्टिगेशंस या फिर जो भी साइंटिफिक डेटा है वो ले चुका है। और इस प्रकार हम चाहते हैं कि धरती से पहले मून पर इंसान जाएगा, फिर मून से जो भी वहाँ से कुछ हमें हीलियम मिलती है या सम सॉर्ट ऑफ मीथेन मिलती है, तो उसका यूज़ करके हम फ्यूल अप होके दोबारा मार्स के लिए रवाना होंगे। फ्लोट सिस्टम कैसे काम करेगा? इसमें थ्री लेयर होंगी फ्लेक्सिबल फिल्म ट्रैक के रिगार्डिंग। पहली होगी ग्राफिक लेयर, जहां पर रोबोट जो है वो जैसा कि आप विजुअल देख रहे हो कि अपने आप फ्लोट करना स्टार्ट कर देगा। इसमें वियर टीयर होने का कोई खतरा नहीं रहता है, द रीज़न बीइंग क्योंकि इसमें मूविंग पार्ट ही नहीं होगा। सो डायामैग्नेटिक लेविटेशन का यूज़ करके हम ये पॉसिबल कर सकते हैं। नेक्स्ट लेयर जो होगी वो होगी ये फ्लेक्स सर्किट लेयर, जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पर चलेगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्रस्ट प्रोवाइड करेगी, प्रोपेल करेगी रोबोट्स को अलॉन्ग दी ट्रैक। और थर्ड वन होगी optional thin film solar panel layer, ताकि ये पावर करेगी, जनरेट करेगी, ताकि वो अपने हिसाब से चल पाए। और सबसे बेहतरीन खूबी इसकी है कि इसका कोई मूविंग पार्ट नहीं है, सो वियर टीयर संभवता नहीं हो पाएगी। और सबसे कम करेगा ये डस्ट एब्रेशन को, क्योंकि अलॉन्ग दी ट्रैक्स आप जानते हो कि उसका एनवायरनमेंट काफ़ी हार्श है। लूनर रिगोलिथ जो होते हैं उनको भी अवॉइड किया जा सकता है। और एक कंस्ट्रक्शन साइट से दूसरी कंस्ट्रक्शन साइट तक कुछ मटेरियल लेकर आना जाना वो पॉसिबल हो पाएगा। अभी इसकी कैपेसिटी देखो, कैपेसिटी जो है वो डिपेंड करती है ट्रांसपोर्ट पेलोड पर। और देखो ये वेरी करेगा, मोर देन 30 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर के करीब ये एक्सेप्ट कर सकता है, यूजफुल स्पीड पे चल सकता है 0.5 मीटर पर सेकंड की। और अगर हम large scale float system develop करते हैं तो कैपेबिलिटी है कि 100 टन्स के करीब रिगोलिथ को मूव किया जा सकता है। NASA ने सजेस्ट किया है प्लान्स की फ्लैट मैग्नेटिक पैनल्स होंगे जो कि रोबोट्स की तरह काम करेंगे, जो कि फ्लोट करेंगे, लेविटेट करेंगे।
Such as the increased wear and tear or the energy transfer getting really difficult at high speed, which can be a problem, as well as noise.
अच्छा, इस विजुअल एग्जांपल में ना आप देखो एक मैग्लेव ट्रेन्स हैं जो कि वेरियस कंट्रीज यूज़ करती हैं, जैसे कि चाइना के पास भी है सबसे फास्टेस्ट, और जापान भी इसे यूज़ करता है।
Maglevs offer much higher accelerations and top speeds up to 600 km per hour. Even the French
सो ये जो चलती है ना, इनमें कोई मूविंग पार्ट नहीं होता, ये एक मैग्नेट की तरह उसकी पावर के साथ चलेंगी अलॉन्ग द ट्रैक, और वियर टेयर एब्रेशन ऐसी चीज़ें नहीं हो पाती। फेज़ टू में NASA चाहता है कि आने वाले समय में मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो डिप्लॉयमेंट करेंगे, कंट्रोल ऑपरेशंस को बढ़ाएंगे और ह्यूमन एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ को भी सपोर्ट करेंगे। सो इसे और इंक्रीज़ किया जा सकता है, अवॉइड्स किए जाते हैं जो वेरियस तरह के रिस्क होते हैं आने वाले समय में कि एक साइड से दूसरी साइड पर कैसे पहुंचना है। सो, वाकई में ये टेक्नोलॉजी ब्रेक थ्रू है। ड्यूरेबिलिटी चेक करने की अगर मैं बात करूं तो ये देखो कि ये इम्पैक्ट डालेगा एनवायरमेंटल इफेक्ट्स पर। जब फिलहाल के लिए ये सिस्टम एक्टिवेट होगा तब temperature, radiation, charging, lunar regolith simulant, contamination, इन चीज़ों का बेहतर ढंग से ध्यान रखा जाएगा और कुछ ही एडवांसमेंट की अगर ज़रूरत होगी तो डेफिनेटली वो की जाएगी। अभी के लिए ये समझ लो कि FLOAT सिस्टम का जो डिज़ाइन है वो फिडेलिटी एक कॉन्फिडेंस बढ़ाएगा और under R L S O two mission जो NASA का है उसके तहत इसकी परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया जा सकता है। ट्रांसपोर्ट रेगोलिथ माइंड किए जा सकते हैं, जो इन सिटू रिसोर्स यूटिलाइजेशन है जैसे कि वाटर की खोज करनी या फिर किसी तरह का कोई भी आ, समझो कि पदार्थ है, कोई एलिमेंट है, उसको डिस्कवर करना, उसमें हेल्प हो सकती है। और देखो most widely studied oxygen production process जिसे कि इल्मेनाइट बोलते हैं, वो रिड्यूस किया जा सकता है in the presence of oxygen, ये काफ़ी बेहतरीन है। और देखो एटलीस्ट ट्वेंटी डिफरेंट प्रोसेसेस जो हैं वो आगे रखे गए हैं कि लूनर रिसोर्सेज हैं जिन पर हम काम कर सकते हैं ताकि हम ऑक्सीजन को जनरेट कर पाएँ। और देखो एन आई ए सी ये है NASA का इनोवेटिव एडवांस्ड कॉन्सेप्ट और इसके तहत NASA जो है आने वाले समय में फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करता है। नियर अबाउट ऐसे जो मिशन होंगे उनको छः लाख डॉलर के करीब जो हैं प्लस असिस्टेंट प्रोवाइड की जाएगी। और डेफिनेटली जो भी मिशंस हैं जैसे बेपी कोलम्बो जो कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है मर्करी के रिगार्डिंग, या फिर NASA के जो आने वाले मिशंस हैं उनमें इसकी जो एडवांसमेंट है वो काम आएगी काफ़ी ज़्यादा, इंक्लूडिंग जो NASA का ये मिशन artemis है उसमें NASA काम कर रहा है। ये जो फंडिंग है ये सिर्फ NASA अपने प्रोजेक्ट्स को देगा, ये याद रखना, राइट। अभी के लिए ब्लू घोस्ट एक मिशन है जो कि NASA करने वाला है, वो भी लूनर लैंडर के तहत ही होगा। 2024 के एंड तक आप सुन लोगे इस चीज़ के बारे में, इसको फायरफ्लाई भी बोल देते हैं। और एक ड्रैपर मिशन है जो 2026 के दौरान NASA करने वाला है। और यही नहीं, वेरियस अदर मिशंस होंगे जो कि समझो एस्ट्रॉइड्स पर भी काम आएंगे, या फिर जैसे लूसी हो गया, ये समझो कि फ्लाई बाय है, ट्रोजन एस्ट्रॉयड पॉलीमील या फिर ट्रोजन एस्ट्रॉयड यूराबाइट, इसके तहत ये काम करने वाला है। और आने वाले समय में NASA डेवलप कर रहा है various other missions like Da Vinci, Veritas हो गया, एनविजन हो गया, जिसमें जो डाविंची है वो Venus fly by atmospheric probe mission है, वहीं पर वेरिटास और एनविजन जो है ये वीनस ऑर्बिटर मिशन होंगे। देखो ऐसे मिशंस इंडिया भी कंडक्ट करने वाला है और निसार भी इस साल के अंत से पहले पहले आप सुन लोगे इसके बारे में, निसार भी इंडिया NASA के साथ मिलकर लॉन्च करेगा। रिसेंटली हमने भी कई मिशंस कंडक्ट कराए हैं लूनर प्रोब के रिगार्डिंग, जैसे चंद्रयान वन हो गया 2008 में, फिर टू ट्वेंटी नाइनटीन में और चंद्रयान थ्री जो 2023 में हमने सक्सेस हासिल की थी जब सेफ लैंडिंग करवाई हमारे विक्रम जो लैंडर की और प्रज्ञान रोवर उसमें से निकलता है और एक स्पॉट से दूसरी स्पॉट पर जंप करके भी हमारी जो टेक्नोलॉजी है उसको एक बेहतर ढंग से दर्शाता है, पूरे वर्ल्ड इसके बारे में प्रेज भी करता है। So thanks to ISRO that we are developing India. अभी के लिए ये चीज़ समझ लो कि स्पेस टूरिज्म आने वाले समय में काफ़ी बेहतर होने वाला है। डेनिस टीटो एक पहले ऐसे व्यक्ति बन गए थे जिन्होंने स्पेस में एज ए टूरिस्ट गए थे और ये समझो कि आने वाले समय में मून पर भी जाने वाले हैं। और according to reports somehow three billion dollar की ये स्पेस टूरिज्म इंडस्ट्री का अनुमान लगाया जाता है। वहीं पर स्पेस इंडस्ट्री जो इंडिया की है वो भी डेवलप कर रही है। दो से तीन परसेंट ग्लोबल स्पेस इंडस्ट्री में हमारा शेयर है जो कि बाय ट्वेंटी थर्टी बढ़कर दस परसेंट के करीब हो जाएगा। और यही नहीं, हमारे पास वेरियस अदर स्टार्टअप्स भी शुरू हुए हैं, जैसे कि ध्रुवा हो गया या फिर बेलाट्रिक्स हो गया, अग्निकुल हो गया, वेरियस अदर्स इंडस्ट्रीज जो हैं वो भी इसमें अपनी इन्वॉल्वमेंट जो है वो दिखा रही हैं। सो, आने वाला समय स्पेस इंडस्ट्री को बूस्ट करने वाला है। और ये था आज का आर्टिकल। आई होप आपको पसंद आया होगा। किसी प्रकार की भूल होगी हो तो मैं क्षमा चाहूँगा। Please do like, subscribe, share और comment. May you have a successful day ahead. जय हिंद।